मुलेठी पाउडर या जो आज आप सभी को इस वीडियो में एक स्किन पॉलिशिंग ट्रीटमेंट बताऊंगी जो कि बहुत ज़्यादा एफेक्टिव है और इस होम रेमडी में यूस किये गए इंग्रीडियंट्स भी सारे नाच्रल है और बहुत ही ज़्यादा एफेक्ट या जिसको हम लिकोराइस पाउडर भी कहते हैं उसके बाद आपको चाहिए कॉफी पाउडर फिर आपको चाहिए बेसन या ग्राम फ्लॉर उसके बाद आपको चाहिए ऐलोविरा जेल और यहाँ पर मैंने रेडिमेट ऐलोविरा जेल यूस किया है बट अगर आपके पास तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं और लास्ट में चाहिए आधा नीमबू तो इस होम रिम्डी को बनाने के लिए सबसे पहले आप एक बड़ी कटोरी में एक चमच बेसन ले लीजिए फिर उसके बाद आप उसके अंदर एक चमच मुलेथी पाउडर या लिकोराइस पाउ जाएं और अच्छे से इन तीनों इंग्रीडियंट को मिक्स करने के बाद आप इसके अंदर एक चमच एलोवरे जेल डालिए और लास्ट में आप इसके अंदर आदा नीमबू नी चोड़ दीजिए और अगर आपकी ड्राइस्किन है तो आप नीमबू की जगा कच्य दू अच्छे से मिक्स हो जाएं और एक स्मूथ पेस्ट बनाएं और सभी इंग्रीडियंस अच्छे से मिक्स करने के बाद आपकी स्किन पॉलिशिंग होम रिमिडी रेडी है और वह कुछ इस तरह दिखेगी और स्किन पॉलिशिंग ट्रीटमेंट को यूस करना भी बहुत और जेंडली स्क्रब करना है तीन से चार मिनिट के लिए और आप इस होम रिमिडी को अपने फेस और नेक के साथ साथ अपनी फुल बड़ी पर भी यूज कर सकते हैं और अच्छे से स्क्रब करने के बाद आप इसको ऐसे ही 10-15 मिनिट के लिए सूखने के लिए चोड़ दीजिए या तो आप इसी पेस्ट की एक थे क्लेयर अपनी स्किन पर लगा सकते हैं फिर उसको 15-20 मिनिट के लिए सूखने के लिए चोड़ सकते हैं और जब अच्छे स सूख जया तो आपने स्किन को नॉर्वन पानी से धो कर पैड़र और मॉस्चराइज कर लीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिर्फ एक ही इस्तमाल से इस होम रेमीडी के मेरा लेफ्ट हैंड राइट हैंड से कितना जदा फ्यार ग्लोइंग और रेडियंट हो चु करना होगा तो आज के लिए बस इतना ही और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक और शेयर करना न भूलें और आप मेरे चानल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं फ्यूचर में बहुत सारी इजी और एफेक्टिव होम रेमीडीज देखने के लिए